प्रीवियस video में हमने देखा था कि ये सिंपल प्लान कैसे ड्रा कर सकते हैं ईज़िली। अगर आप auto cad बेसिक सीखना चाहते हैं, आपको कोई भी आइडिया नहीं है, तो बहुत ही सिंपल तरीके से किस तरह से सीख सकते हैं। तो हमने ये प्लान बहुत ही आसानी से ड्रा किया था। प्रीवियस video में आप देख सकते हैं पिछले video में। आज हम सीखेंगे कि डोर कैसे क्रिएट करते हैं, डोर डिज़ाइन कैसे करते हैं, जैसे आर्च के साथ डोर किस तरह से हम डिज़ाइन कर सकते हैं। तो सबसे सिंपल तरीके से हम क्या करेंगे, जैसे कि हमने लेयर बनाया ही था, डोर की लेयर ये हमारी बनी हुई थी। तो लेयर बनाने का फ़ायदा जो होता है कि हम कोई भी ऑब्जेक्ट अलग-अलग लेयर में रखेंगे तो उसी लेयर पे आसानी से काम कर सकेंगे। तो अब हमें डोर पे काम करना है तो हम डोर लेयर सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। अब हमें यहाँ पे डोर रखनी है, या डुअल डोर रखें या सिंगल लीफ डोर रखें। मान लीजिए हम यहाँ पे डुअल डोर रखते हैं, हमारे पास 120 सेंटी का स्पेस है। डायमेंशन हमने सेट किया था किस तरह से बना सकते हैं, डायमेंशन किस तरह से सेटअप कर सकते हैं। प्रीवियस video में हमने उसको भी डिस्कस किया था। बहुत ही आसान तरीके से अगर आप auto cad सीखना चाहते हैं तो बहुत ही इजीली सीख सकते हैं। आपको ज़्यादा कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बस प्रॉपरली आप फॉलो करिए, आप बहुत ही आसानी से सीख लेंगे। तो हम डोर लेयर सेलेक्ट कर चुके हैं। अब हम यहाँ से लाइन लेते हैं। तो मैं लाइन के लिए यहाँ देखिए एक लाइन आपको दिख रही है कमांड, इसके थ्रू आप ले सकते हैं या फिर आप एल से कमांड के थ्रू आप ले सकते हैं। तो मैं एल प्रेस करता हूँ तो लाइन आ जाती है। तो हम यहाँ से 5 सेंटी का लेंथ देते हैं तो हमें इस तरह से, अब 120 की डोर है हमारी, ये साइज़ है हमारी, तो हम 60 इस पर रखेंगे, 60 60 हमारा 120 हो जाएगा। तो मैं इसको 160 पे लेंथ पे लेके जाता हूँ, फिर 60 देता हूँ, ओके कर देता हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारी सिक्सटी पे लाइन पहुंच गई। फिर मैं इंटर कर देता हूँ। यहाँ हमने फाइव ले रखा है तो हम फिर लाइन पे जाते हैं। तो फाइव ले रखा है तो हमें सिर्फ फिफ्टी फाइव ही लेना होगा। Fifty five plus five sixty हो जाएगा। तो हम लाइन से फिर फिफ्टी फाइव की लेंथ लेकर इसको यहाँ पे इंटर कर देते हैं। अब इसी के और इसी के बीच में हमें आर्च क्रिएट करना है डोर के लिए। तो आर्च आप कमांड से भी दे सकते हैं ए आर, या आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो आपको ये एक ऑप्शन दिखेगा आर्च का। तो मैं कमांड ही दे देता हूँ ए आर, तो हमें इस तरह से कमांड मिल जाती है। याद रहे कि अगर आप आर्च लेते हैं तो आपका आर्थो मोड जो होता है, आर्थो मोड वो होता है कि इस लाइन को सीधे ड्रा करने के लिए एक्स डायरेक्शन में या वाई डायरेक्शन में, तो आर्थो मोड ऑफ करके आप नहीं कर सकते। आर्थो मोड ऑन रहेगा तभी आपकी लाइन एक्स डायरेक्शन में वाई डायरेक्शन में सीधे जाएगी। तो मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। तो हम यहाँ से आर्च लेंगे कुछ इस तरह से, और उसके बाद हम कुछ इस तरह से डोर को सेट कर देंगे और इसको थोड़ा सा स्मूथ कर देते हैं। ये हमारा कुछ इस तरह से हो गया डोर। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने बहुत ही आसान तरीके से डोर बना लिया है। तो ये हमारा डबल लीफ डोर है। अब हमें इसको इस साइड भी रखना है। तो पहले हम देखेंगे कि ये हमारी साइज़ कितनी है, सिक्सटी है, ठीक है। और इधर कितनी बच रही है, सिक्सटी बच रही है। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ड्रैग करके ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे। कोई भी चीज़ हमको सेलेक्ट करने के लिए क्लिक करके सिर्फ ड्रैग करना होता है, तो वो सेलेक्ट हो जाती है। और सिंपल तरीके से फिर हम इसको मिरर करेंगे। मिरर कमांड का यूज़ जो है auto cad में बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। मिरर ऑप्शन आपको सेम रिज़ल्ट दूसरे डायरेक्शन में किसी भी चीज़ को करने के लिए देता है। तो हमने इसको सेलेक्ट कर लिया, देखते हैं मिरर से क्या फ़ायदा होता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिख रहा है मिरर का।
तो इससे आप क्लिक करके कर सकते हैं, या तो आप मिरर के लिए एम आई कमांड दे सकते हैं, मिरर। अब ध्यान रहे, अब आपको ये पॉइंट पकड़नी है क्योंकि यहीं से मिरर करना है आपको। तो मैं इसको ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए हमारा आर्थो मोड ऑन है, इसलिए हमारी लाइन इधर उधर जा रही है। तो मैं आर्थो मोड फिर एफ एट से आप ऑन कर देता हूँ। अब देखिए, अब या तो इस साइड में जाएगी या तो इस साइड में सीधे जाएगी। तो यही फ़ायदा होता है आर्थो मोड का। फिर मैं इसको ओके करता हूँ। सोर्स ऑब्जेक्ट आ रहा है कि आपको यस करना है कि नो करना है। इसका मतलब ये है कि अगर मैं यस कर देता हूँ तो ये पूरा पार्ट जो आपको दिख रहा है वो पूरा इस साइड चला जाएगा, मूव हो जाएगा। और अगर मैं नो करता हूँ तो ये वहीं पे रहेगा, इसका कॉपी यहाँ पे चला जाएगा। तो हमें नो ही करना है। वंडरफुल। तो हमने बहुत ही आसानी से इसको ड्रा कर लिया है।